जो बार बार कहूँ ना कि भजन करो भजन करो, भजन इसलिए करने के लिए कहूँ कि बेटा भजन करोगे तो स्थिरता आओगी मन में भी, और ये जो ऊपर जो कंप्यूटर दे रखा हो ना ऊपर वाले ने फिट कर कर, इसमें भी जब इसमें स्थिरता आ जाओगी, जो चाहोगे सो होगा। क्या होगा कि हर चीज में संतोष मिलना चालू हो जाएगा। एक पैसा कमाया उसमें संतोष, दस रुपए कमाए उसमें भी संतोष, सौ रुपये कमाया उसमें भी संतोष, एक करोड़ रुपया कमाया तब भी संतोष, दस करोड़ कमाया जब भी संतोष, सौ करोड़ कमाया जब भी संतोष, और भाई हजार करोड़ कमाया तब भी संतोष। कि इंसान संतोषी हो जाएगा। संतोषी कब होगा? संतोषी जब होगा जब इंसान भगवान का भजन करेगा। भजन नहीं करेगा तो संतोषी नहीं हो सकता। अपने आप ही ने दो दिन ढील छोड़ कर देख लो भाई, दो दिन भजन करना बंद कर दो लगातार। आप चार साल तक पांच साल तक लगातार करें, लेकिन दो दिन छोड़ दो, तीसरे दिन मन नहीं करेगा कि भजन कर लो। इसलिए मैं बाहर को अपने नियम में डालो कि खाना भूल जाओ तो भजन भूल जाओ, अगर खाना नहीं भूले तो भजन भी होना चाहिए। वो क्यों? क्योंकि नियम है, जब तक आप एक नियम बना के शरीर में रखोगे तो आप सब कुछ करते जाओगे, नहीं तो आप खुद देख लो, जो इंसान पूरा महीना अपनी नौकरी पे जा, अपने काम पे जा, सुबह जा शाम ना आवे, सुबह जा शाम ना आवे, वो एक दिन घर रह कर देख लो। एक दिन जिस दिन घर पे रहोगे ना, उस दिन का पता चलेगा, टाइम से उठा नहीं जाओगा। उठ गया तो भजन टाइम पे नहीं होगा, भजन टाइम पे नहीं होगा तो नाश्ता नहीं होगा, नाश्ता नहीं होगा तो ब्रेक वो क्या कहा रहा है, लंच नहीं होगा, लंच तो फिर न्यू करते करते सब डिले होता चले जाओ। जब वो चीज वो प्रणाली खत्म हो सके तो खुद सोचो ना कि जिस चीज में तुम लेकर चल रहे हो पांच साल तक, चार साल तक, दो साल तक, क्यों दो मिनट के लिए खत्म करो। इसलिए बार बार कहूँ कि बेटा भजन करो और इस तरह करो कि निरंतर रहे।